नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ई विद्या चैनल नंबर नौ पर। मैं सृजन राजपूत हूँ और आप हमसे जुड़े हुए हैं कक्षा नौ के बच्चे विषय हिंदी को लेकर। शीर्षक एक बहुत ही इंटरेस्टिंग जो आज के सत्र में आप सभी जानेंगे। ये सत्र आपके लिए C I E T N C R T द्वारा लाइव इंटरेक्टिव प्रस्तुत किया जा रहा है। आप कार्यक्रम का हिस्सा भी बन सकते हैं। कार्यक्रम में जैसे कि मैंने कहा कि शीर्षक बहुत ही हमारा आज का रुचि वाला है, जिसे सुनकर, जिसे जानकर आपको बहुत अच्छा लगेगा और आपको कुछ सीखने को ज़रूर मिलने वाला है। हमारा टाइटल है प्रेमचंद के फटे जूते, जिसे लिखा है हरिशंकर परसाई ने। तो हम सभी जानते हैं कि प्रेमचंद जो कि अपने आप में किसी परिचय के मोहताज नहीं है, ऐसे साहित्यकार, ऐसे लेखक सदियों में एक बार आते हैं और साहित्य में अपना नाम अमर कर जाते हैं। गोदान गोदान और गबन जैसे जो साहित्यकार रहे हैं जिनकी रचना जो है प्रेमचंद जी ने की, और वहीं उनके बारे में अब इस पार्ट में जो हम पढ़ने जा रहे हैं, हरिशंकर परसाई लिखते हैं प्रेमचंद के फटे जूते। तो क्या है ये शीर्षक और क्यों इतना आ, ऐसा शीर्षक जिसे सुनकर आप कुछ भी ना समझ पाएँ? इस बारे में समझने के लिए आप ज़रूर इच्छुक होंगे। हमारे साथ हमारे अतिथि भी हैं, उनसे भी मिलवाऊंगी, लेकिन बताना चाहूँगी कि आप यदि इस शीर्षक को सुनकर या आगे जब आप पाठ को जानना शुरू करेंगे, आप कुछ जानना चाहते हैं कि आपको ये प्रश्न समझ नहीं आया, ये ये बात समझ नहीं आई, तो आप हमसे कांटेक्ट कीजिए। हमारा फ़ोन नंबर है eight eight zero zero four four zero five five nine, आठ आठ शून्य शून्य चार चार शून्य पाँच पाँच नौ। सभी जानकारी के साथ साथ लगातार ये आपकी स्क्रीन पर दिखाई जा रही है ये जानकारी भी, ये फ़ोन नंबर भी, क्योंकि आप हमें मेल भी लिख सकते हैं। तो मेल के लिए एड्रेस रहेगा D T H dot class nine at the rate C I E T dot N I C dot I N. मैं सृजन मिलवाना चाहूँगी आपको आज की अतिथि से। हमारे साथ है ma'am doctor Vandana Sharma. Ma'am अभिनंदन।
नमस्ते।
नमस्ते मैम। हमारे साथ असिस्टेंट प्रोफेसर हैं हिंदी की और हमारे ही NCERT विभाग के DEL department, department of education and languages New Delhi से हैं। और आज मैम से ही जानेंगे कि इस पार्ट में ये जो हम एक शीर्षक है जिसे सुनकर एक हमारे दिमाग में एक क्यूरियोसिटी सी जागती है कि ये ही शीर्षक क्यों। तो पहले तो मैम आपसे यही जानेंगे कि हरिशंकर परसाई का परिचय भी हमारे सभी छात्रों के लिए आप बताएं, और इसके बाद इस शीर्षक से जुड़ी जो एक रोचक बात मुझे लगता है ज़रूर छुपी है वो भी जानना चाहेंगे।
जी बिल्कुल। यह एक हास्य व्यंग्य निबंध है जो हरिशंकर परसाई द्वारा लिखा गया है।
हम्म।
हरिशंकर परसाई एक जाने माने हास्य व्यंग्य निबंधकार माने जाते हैं। उन्होंने कहानी, उपन्यास की भी रचना की, किंतु उन्होंने अधिकांश व्यंग्य निबंध लिखे।
तो प्रेमचंद के फटे जूते जो शीर्षक है वो अपने आप में एक अनूठा शीर्षक है। जैसा कि हम देख पा रहे हैं और सुन पा रहे हैं, प्रेमचंद ऐसा कोई भी नहीं होगा जो साहित्य, प्रेमचंद साहित्यकार को नहीं जानता हो। तो उन्होंने जो हरिशंकर परसाई है, उन्होंने प्रेमचंद जी को आधार बनाकर ये व्यंग्य निबंध लिखा है।
हम्म।
तो उन्होंने एक चित्र देखा था हरिशंकर परसाई ने, जिसमें उनका बायां पैर का जो जूता था वह फटा हुआ था, उसके छेद था।
जी। हम्म।
तो उनकी जो एक प्रख्यात साहित्यकार होने के बावजूद भी उनकी जो स्थिति थी उसका चित्रण उन्होंने एक व्यंग्यात्मक रूप में किया है।
हम्म हम्म।
उन्होंने व्यंग्य इस प्रकार कहा है और कि वह किसी को चुभे भी ना और उनकी बात भी स्पष्ट हो जाए।
हम्म।
तो ये एक प्रकार का व्यंग्यात्मक निबंध है।
जी, मैम क्या वाक़ई ही उस समय की स्थिति की अब की समय की स्थिति से भी हम तुलना ज़रूर करेंगे, लेकिन क्या वाक़ई इतने फ़ेमस साहित्यकार हैं आप, इतने प्रवीण हैं, आपको सब जानते हैं, आपका लेखन पर पूरा अधिकार है, फिर भी क्या किसी अ, लेखक की स्थिति ऐसी हो सकती है?
जो लेखक
हुँ, हुँ।
थे प्राचीन समय में या पुराने ज़माने में, उनका जो आजीविका का साधन था वो लेखन के अन्यत्र कुछ और नहीं करते थे, तो आजीविका का साधन यही था।
हुँ।
लेकिन जो उनको उसके बदले मिलता था वह अत्यधिक कम मात्रा में मिलता था, जिससे उनका गुजारा नहीं हो पाता था।
हुँ, हुँ।
लेकिन जो लेखक की रुचि है और उसमें वह निरंतर कार्य करता जा रहा है, तो वह उस आजीविका की ओर नहीं देखता था।
जी। हुँ।
इसीलिए लेखक की स्थिति इतनी आ, कह सकते हैं कि इतनी कमज़ोर रही होगी आर्थिक रूप से।
जी।
प्रेमचंद जी के अलावा एक और जो साहित्यकार है मैथिली शरण गुप्त, उनकी भी जब वो लेखन कार्य कर रहे थे तो उनका भी उनको भी आर्थिक समस्याओं से जूझना पड़ा।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
अभी जो हमारे <clears throat> समय में लेखकों की स्थिति है, उनके लिए पर्याप्त जो राशि है उसका प्रबंध नहीं है, क्योंकि उसका जो वेतनमान है वो बहुत ही अल्प मात्रा में है।
हुँ, हुँ।
इसीलिए हम इसको इस प्रकार से देख सकते हैं।
जी। हुँ, लेकिन अ, एक बात यहीं पर बात कर लेते हैं मैम अ, पार्ट में आगे बढ़ने से पहले कि हम जैसे अब की स्थिति की भी आपने बात की कि अभी भी मुझे लगता है कि वो अ, इंसाफ या फिर जो मूल्य उन्हें उनके लेखन के बदले मिलना चाहिए वो नहीं मिल रहा है। लेकिन फिर भी अब जैसे किताबों अभी डिजिटल युग है तो किताबों से हमारी दूरी कम हो गई है, तो क्या और इससे भी बुरी स्थिति में है या अब बेहतर है?
किताबों की डिजिटलाइज होने के कारण किताबों की स्थिति तो ख़राब नहीं हुई है क्योंकि किताबें ही डिजिटल हो रही है, लेकिन जो लेखक हैं उनकी स्थिति में थोड़ा सा आगे आया है, सुधार आया है कि अगर किताबें डिजिटल डिजिटल हो रही है तो उनसे कॉपीराइट लिया जाता है, उनके बदले में उनको धनराशि मिलती है, तो अनुवाद होता है तो उसके बदले में भी उनको धनराशि मिलती है, तो ये चीज़ें थोड़ी सी मात्रा में हाँ बेहतर हुई है।
हम्म, हम्म। जी। हम्म। सुधार आया है। जी। हम्म। हम्म। बेहतर हुई है। जी बिल्कुल।
जी।
हम्म, तो हमने जान लिया हमारे दोनों ही लेखक जिनका कि इस शीर्षक के अंतर्गत आप जानकारी आपने प्राप्त की कि एक प्रेमचंद जी हैं और एक जिस पर कि लिखा जा रहा है हरिशंकर परसाई के द्वारा, वो भी आप थोड़ा बहुत जान चुके हैं। ये अटपटा सा शीर्षक वाकई में ही एक गहरी कहानी कहता है और ये क्या कहानी है, आइए इस सत्र के माध्यम से जानना शुरू करते हैं।
जी बिल्कुल। सबसे पहले हरिशंकर परसाई जी के बारे में जान लेते हैं कि इनका जन्म 1922 में मध्य प्रदेश में हुआ और इनकी जो शिक्षा दीक्षा थी वह भी मध्य प्रदेश में ही हुई। इनका जन्म होशंगाबाद जनपद में इटारसी के निकट जमानी नामक ग्राम में हुआ और इन्होंने एक पत्रिका है वसुधा पत्रिका, उसका भी संपादन किया जो जबलपुर से निकलती थी।
हम्म।
और हिंदी गद्य साहित्य के व्यंग्यकारों में हरिशंकर परसाई अग्रगण्य की भूमिका निभाते हैं, अग्रणी रूप से उनका नाम लिया जाता है।
हम्म, हम्म।
और इनके जो व्यंग्य के विषय थे वह सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक आदि विषयों को इन्होंने समेटा है। राजनीतिक विषयों पर भी इन्होंने अत्यधिक मात्रा में कटाक्ष किया है। आगे हम देखते हैं परसाई जी का रचना संसार। उन्होंने क्या व्यंग्य के अलावा और भी कुछ लिखा है? कहानी संग्रह है उनका हंसते हैं रोते हैं और उपन्यास है रानी नागफनी की कहानी। निबंध संग्रहों में तब की बात और थी, भूत के पांव पीछे, बेईमान की परत, पगडंडियों का जमाना, सदाचार का ताबीज, शिकायत मुझे भी है और अंत में प्रार्थना, तिरछी रेखाएं, ठिठुरता हुआ गणतंत्र, विकलांग श्रद्धा का दौर और मेरी श्रेष्ठ व्यंग्य रचनाएं आदि इनकी रचनाओं में समाहित है।
हम्म, हम्म। जी। मैम, ये सभी निबंध संग्रह जो आपने हमें बताए हैं उनके ये सभी ही शीर्षक के तौर पर अपने आप में एक रुचि पैदा करते हैं कि आप शीर्षक को पढ़ने के बाद अपने आप को रोक नहीं पाएंगे। जैसे आप बता रहे हैं भूत के पैर पीछे, ऐसे शीर्षक जो है अपने आप में ही आपको अपनी ओर आकर्षित करते हैं कि आप आइए और हमें पढ़ें।
जी बिल्कुल। इनके जो शीर्षक है उनमें एक गहन कटाक्ष छिपा हुआ है किसी भी परिस्थिति के प्रति।
हम्म, हम्म।
जैसे ठिठुरता हुआ गणतंत्र ले लेते हैं तो उसमें जो हमारे गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था है उसकी जो खामियां हैं उन पे इन्होंने कटाक्ष करने का प्रयास किया है।
हम्म, हम्म।
इनके जो शीर्षक है उनमें इन्होंने एक एक विषय को उठाया है और जो भी उसमें कमियां हैं उनको एक व्यंग्य रूप में आकार प्रदान किया है।
जी।
इसीलिए इनके जो शीर्षक है बड़े रोचक है।
हम्म।
अब हम जानते हैं आगे कि प्रेमचंद के फटे जूते आखिर है क्या। यह जैसा कि मैंने पहले बताया है, ये हास्य व्यंग्य निबंध है और इसमें प्रेम लेखक जो है हरिशंकर परसाई, वो प्रेमचंद और उनकी पत्नी दोनों का एक चित्र देखते हैं, जिसमें उनके जो बाएं पैर का जूता है वह आगे से थोड़ा फटा हुआ है।
हम्म
तो और प्रेमचंद धोती कुर्ता पहने हैं तथा उनके सिर पर टोपी है। उनका जो चेहरा है बहुत दुबला पतला दिखाई दे रहा है और हड्डियां उभरी हुई है। चित्र को देखने से ही पता चलता है कि वे निर्धनता में जी रहे हैं। लेखक की जो स्थिति है वो परसाई जी ने दिखाने का प्रयास किया है।
हम्म हम्म
साथ ही साथ साहित्यकारों की जो आर्थिक स्थिति है उसका उद्घाटन भी इसमें करने का प्रयास किया गया है।
जी।
साहित्यकार प्रेमचंद के व्यक्तित्व की सादगी के साथ एक रचनाकार की अंतर्भेदी सामाजिक दृष्टि का विवेचन। यद्यपि वो आर्थिक रूप से कमजोर है, फिर भी वो समाज के समाज को किस नज़रिए से देखता है, समाज को किस प्रकार की सादगी से देखता है और समाज के महीन बिंदुओं को लाकर अपने साहित्य के माध्यम से उकेरता है, ये प्रेमचंद की विशेषता उन्होंने बताने का प्रयास किया है।
हम्म हम्म जी।
दूसरा है प्रेमचंद जी के चेहरे पर एक व्यंग्य भरी मुस्कान। जैसा कि पाठ में उल्लेखित किया है लेखक ने कि वह जूता फटा हुआ है।
हम्म हम्म
क्या हम ऐसी कल्पना भी कर सकते हैं कि हम किसी समारोह में जा रहे हैं और हमारा जूता फटा और हम बहुत बड़े साहित्यकार हैं? तो साथ ही साथ लेखक ने उल्लेख किया है कि उनका जो व्यंग्य भरी मुस्कान है, ये व्यंग्य भरी मुस्कान किस किस ओर है या किस ओर वह एक मुस्कुराहट बिखेर रहे हैं, ये व्यंग्य उन चीज़ों के प्रति है जो साहित्यकारों के हित के लिए या फिर उनकी आर्थिक उन्नति के लिए कुछ प्रयास नहीं किए जा रहे हैं, ये उनके उनकी ओर ये व्यंग्य उन्होंने बताने का प्रयास किया या उन्होंने बताया है।
हम्म हम्म जी।
लेखक सोचते हैं हरिशंकर परसाई जी कि फोटो खिंचवाने के लिए लोग पता नहीं क्या क्या करते हैं, अच्छे जूते पहनते हैं, अच्छे कपड़े पहनते हैं और जैसा कि पाठ में उल्लेख किया गया किसी की बीवी भी मांग लेते हैं।
हम्म हम्म
ये एक उन्होंने हास्य हास्य पक्ष को जोड़ा है।
हम्म
फिर प्रेमचंद के ने किसी से जूते क्यों नहीं मांगे, एक इस बात से ये संकेत मिलता है कि उनमें साहित्यकार वो अच्छे तो थे ही थे, साथ ही साथ स्वाभिमानी गुण भी उनमें विद्यमान था।
हम्म।
उनका जो स्वाभिमान था अपने आप को लेकर वो पाठ में उद्घाटित होता है।
जी, जहाँ हरिशंकर परसाई जी लिखते हैं कि व्यंग्य भरी मुस्कान जो प्रेमचंद जी के उस चेहरे पर, उस तस्वीर में नज़र आती है, वहीं सुनकर मैं भी क्षण भर को जो है एक स्थिति में आ गई कि वाकई क्या तस्वीर जो कहते हैं ना, तस्वीरें भी बोलती हैं और वो बोलती तस्वीर ये भी कह रही थी कि वो मुस्कान भी जो है वो एक व्यंग्य भरी मुस्कान है।
जी बिल्कुल।
वाकई बहुत खूब मैम, आगे जानना चाहेंगे।
प्रेमचंद, ये मुस्कान प्रेमचंद जी ने ये सोचकर नहीं दी होगी, लेकिन जो लेखक है हरिशंकर परसाई जी, उन्होंने इस बिंदुओं को, बिंदु को पकड़ने का प्रयास किया है कि किन चीज़ों के प्रति वह व्यंग्य कर रहे हैं।
हम्म, हम्म। ढूंढ निकाला जी। हम्म।
वो अपनी अप, अपने साथ साथ साहित्यकारों की आर्थिक स्थिति पे, साथ ही इतना प्रयासरत या अपने रचनाशीलता के प्रति इतने तत्पर होने के बावजूद भी क्या एक साहित्यकार को इस स्थिति से गुजरना पड़ता है, इसका व्यंग्यात्मक उल्लेख हरिशंकर परसाई जी प्रेमचंद जी के माध्यम से करते हैं।
हम्म। जी।
आगे जाने से पहले हम महत्वपूर्ण प्रसंग जो पाठ में उद्घाटित हुए हैं हरिशंकर परसाई जी द्वारा, वह देख लेते हैं। प्रेमचंद का एक चित्र मेरे सामने है, पत्नी का, पत्नी के साथ फोटो खिंचा रहे हैं, सिर पर किसी मोटे कपड़े की टोपी, कुर्ता और धोती पहने हैं, कनपट्टी चिपकी है, गालों की हड्डियां उभर आई है, पर घनी मूछें चेहरों को भरभरा भरा भरा बतलाती है। पाठ जब परसाई जी पाठ शुरू करते हैं, पाठ की शुरुआत करते हैं, तो एक प्रकार का चित्र सामने ला रहे हैं। वह एक चित्र के माध्यम से अपनी बात कहते हैं कि उनकी पत्नी है, प्रेमचंद जी है, और उन्होंने इस प्रकार की पोशाक पहनी हुई है। मेरी दृष्टि इस जूते पर अटक गई है, सोचता हूँ फोटो खिंचाने की अगर ये पोशाक है तो पहनने की कैसी होगी। नहीं, इस आदमी की अलग-अलग पोशाकें नहीं होगी, इसमें बदलने का गुण नहीं, यह जैसा है वैसा ही फोटो में दिख जाता है।
जी।
जो उनकी सादगी थी, साहित्यकार की जो एक सादगी होती है जो प्रेमचंद जी में थी, उसको यहाँ पे उद्घाटित करने का प्रयास किया गया।
हम्म। जी।
बहुत सी बार हम क्या करते हैं, सभी करते होंगे कि हम फ़ोटो खिंचाने के लिए या तो किसी से ड्रेस मांग लाते हैं या किसी का जूता मांग लाते हैं, लेकिन लेखक बताना चाहते हैं कि प्रेमचंद जी में ऐसी कोई बात नहीं थी।
हम्म। जी। हम्म। बिल्कुल।
जो पोशाक उन्होंने पहनी थी उसी में वह फ़ोटो खिंचाने के लिए तत्पर हो गए, क्योंकि उनमें वैसी कोई एक तत्परता या किसी भी चीज़ के प्रति आवेशित आक्रोशित होना उनमें नहीं दिखाई पड़ता है।
हम्म।
वह जैसे थे वह वैसे ही फोटो में आए।
जी।
आगे फोटो के माध्यम से वह दिखाना चाह रहे हैं कि दाहिने पाँव का जूता ठीक है, मगर बाएं जूते में बड़ा छेद हो गया है, जिससे वे वह उंगली बाहर दिखाई पड़ रही है। देखिए, एक साहित्यकार के लिए कितनी, साहित्यकार के लिए तो है ही है, साथ ही हमारे लिए भी कितनी मार्मिक बात है कि उनको यह भी ख्याल नहीं आया कि मेरा जूता फटा हुआ है और मैं इसको बदल लूं।
जी, बिल्कुल। हुँ।
एक बहुत बड़ी आर्थिक संरचना पे इन्होंने वार किया है। जो साहित्यकारों की स्थिति है उस पर उन्होंने कटाक्ष किया है।
हुँ, हुँ।
आगे परसाई जी कहते हैं कि फोटो ही खिंचाना था तो ठीक जूते पहन लेते या ना खिंचाते, फोटो न खिंचाने से क्या बिगड़ता, शायद पत्नी का आग्रह रहा हो, अनुमान कर रहे हैं ऐसा, और तुम अच्छा चल भाई कहकर बैठ गए होंगे।
हुँ, हुँ।
कि लेखक इस बात से बहुत आक्रोशित है कि अगर फोटो नहीं खिंचाना था तो मत खिंचाते, कम से कम ऐसे जूते पहन के नहीं आना चाहिए था, है ना।
हुँ, हुँ।
लेखक भी एक व्यंग्यात्मक रूप में देख रहे हैं, तो वो अनुमान कर रहे हैं कि शायद उनकी पत्नी ने उनको आग्रह किया होगा और वो आकर बैठ गए।
जी।
इसमें उनको इस बात का ख्याल नहीं आया कि मेरा जूता फटा हुआ है।
हुँ, हुँ। जी, लेकिन अगर अ, ऐसी ही बात थी तो उनकी पत्नी की ओर भी देखें तो वे भी बेहद सादगी से सर ढक कर सादगी से बैठी हुई हैं, उनकी साड़ी भी देखें तो वे भी बेहद सादी है। तो मुझे लगता है कि अ, जो ये व्यंग्यात्मक भाव जो हरिशंकर जी दिखाना चाहते हैं, ये वाक़ई एक सोच है।
जी बिल्कुल बिल्कुल। ये लेखक के प्रति उस सोच को उद्घाटित करने का प्रयास किया है जो जो रचनाकारों की महत्ता को नहीं प्रदर्शित करता है, या रचनाकारों की जो अपेक्षाएं हैं, जितना वह लेखन करते हैं उसके बदले में उनको वह नहीं मिलता है, तो इसकी ओर उन्होंने अपना हमारा ध्यान आकर्षित करने का प्रयास किया है।
जी। हुँ, हुँ। जी।
आगे बढ़ते हैं, मगर ये कितनी बड़ी ट्रेजेडी है कि आदमी के पास फोटो खिंचाने को भी जूता न हो। मैं तुम्हारी ये फोटो देखते देखते तुम्हारे क्लेश को अपने भीतर महसूस करके जैसे रो पड़ना चाहता हूँ, मगर तुम्हारी आंखों का ये तीखा दर्द भरा व्यंग्य मुझे एकदम रोक दे रोक देता है। क्लेश प्रेमचंद जी के मन में क्या रहा होगा? ये रहा होगा कि भाई मैं इस दुर्दशा में हूँ या फिर मेरी ऐसी स्थिति है।
हुँ।
लेकिन लेखक कहना चाह रहे हैं कि तुम्हारी आंखों का ये दर्द भरा व्यंग्य मुझे रोक देता है, मैं भी इसको बाहर प्रकट करने की कोशिश करता हूँ कि तुम्हारी ये स्थिति थी या तुम्हारी ये स्थिति हो गई थी, तुम इतना इतने प्रख्यात प्रसिद्ध लेखक थे, फिर भी तुम्हें इस स्थिति से गुजरना पड़ा। मैं इस चीज़ को बाहर निकालना चाह रहा हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि तुम्हारी आंखों में जो वे वो व्यंग्य था, तुम्हारी मुस्कुराहट में जो व्यंग्य था, वह मुझे इस प्रकार इसको प्रदर्शित करने से रोक रहा है।
हुँ, हुँ।
यह विडंबना मुझे इतनी तीव्रता से कभी नहीं चुभी जितनी आज चुभ रही है, जब मैं तुम्हारा फटा जूता देख रहा हूँ। तुम महान कथाकार, उपन्यास सम्राट, युग प्रवर्तक जाने क्या क्या कहलाते थे, मगर फोटो में भी तुम्हारा जूता फटा हुआ है। लेखक जो हरिशंकर परसाई जी है, वह इसको एक विडंबना के रूप में देखते हैं कि जो जिसने समाज को चेताने का कार्य किया, जिसने समाज की उन परिस्थितियों को उद्घाटित करने का कार्य किया जो समाज में बुराइयों के रूप में फैली थी, चाहे वह दहेज प्रथा हो, चाहे वह सामंती प्रथा हो, चाहे वह दलित के प्रति हो, तो ऐसी जो व्यवस्थाएं थी उनको उन्होंने उद्घाटित करने का प्रयास किया।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
इतने बड़े महान कथाकार होने के बावजूद भी जिनको युगों युगों तक याद किया जाएगा, फिर भी उनका अगर जूता फटा हुआ है तो लेखक इसे एक विडंबना के रूप में देख रहे हैं कि एक इतने बड़े साहित्यकार की यह स्थिति हमारे देश में एक विडंबना से कम नहीं है।
हम्म। जी, बिल्कुल।
आगे चलते हैं। मैं समझता हूँ तुम्हारी उंगली का इशारा भी समझता हूँ और ये व्यंग्य मुस्कान भी समझता हूँ। जैसा कि मैंने पहले बताया कि किस प्रकार की एक व्यंग्यात्मक मुस्कान की ओर इशारा किया गया है।
हम्म।
तुम मुझ पर या हम सभी पर हंस रहे हो। देखिए इस इस जो लाइन है या इस इसमें हम देख सकते हैं कि ये मुस्कान है, ये ये जो हंसना है लेखक का, जो साहित्यकार का हंसना है, ये हम सभी पर हंसना है। क्यों? क्योंकि हम उस स्थिति को परिपक्व करने में असमर्थ है।
हम्म।
हम उस लेखक या साहित्यकार को उन स्थितियों से बाहर निकालने में असमर्थ है। हरिशंकर परसाई जी प्रेमचंद के माध्यम से उन सभी साहित्यकारों को उपस्थित करते हैं यहाँ पर, जो बड़े मनोभाव से या बड़े परिश्रम से लेखन कार्य कर रहे हैं, लेखन लेकिन उनको उनका प्रतिफल नहीं मिल रहा, उनको समुचित वेतनमान उसका नहीं मिलता है।
जी। हम्म।
वह समाज के लिए कार्य कर रहे हैं। वह सभी साहित्यकारों को यहाँ पे लेखक ने खड़ा किया है जो समाज के लिए निरंतर लेखन कार्य कर रहे हैं, लेकिन उनको उनका उचित मूल्य नहीं दिया जा रहा।
बिल्कुल। हम्म। जी, बिल्कुल।
उन पर जो उंगली छिपाए और तलवा घिसाए चल रहे हैं, उन पर जो टीले को बर बरकाकर बाजू से निकल रहे हैं, तुम कह रहे हो मैंने तो ठोकर मार मार कर जूता फाड़ दिया। उंगली बाहर निकल आई पर पाँव बचा रहा और मैं चलता रहा, मगर तुम उंगली को ढांकने की चिंता में तलवे का नाश कर रहे हो, तुम चलोगे कैसे? तो ये प्रेमचंद जी ने यहाँ पे दिखाने का, हरिशंकर परसाई जी ने दिखाने का प्रयास किया है कि किस प्रकार उन्होंने सभी प्रकार की बाधाओं को ढकेल कर उन्होंने एक तरफ कर दिया और वह निरंतर लेखन कार्य करते रहे।
हम्म, हम्म।
उनके पास इन प्रकार की कठिन समस्याएं भी आई, लेकिन वह उनके लेखन में रोड़ा नहीं बनी।
जी मैम, अब अपने समय के सत्र के समय को देखते हुए हम प्रश्नों को बच्चों के लिए एक बार बस समझा देते हैं और हल हालांकि लिखा हुआ है आप स्क्रीन पर देखेंगे, लेकिन हल ढूंढने का प्रयास आप खुद भी अपने शब्दों में ज़रूर कीजिएगा। प्रश्न आपके लिए एक बार मैम ज़रूर समझा दें।
जी, प्रश्नों का हल ढूंढते हैं तो हरिशंकर परसाई ने प्रेमचंद का जो शब्द चित्र हमारे सामने प्रस्तुत किया है, तो उनके व्यक्तित्व में कौन-कौन सी समस्याएं उभर कर आती है।
हम्म।
एक तो सादा जीवन है, उच्च विचार है और स्वाभिमानी की भावना उनमें दिखाई पड़ती है।
हम्म, हम्म।
और अगले प्रश्न में है, जूता हमेशा टोपी से कीमती रहा है, अब तो जूते की कीमत और बढ़ गई है और एक जूते पर 2500 टोपियां न्यौछावर है। तो यहाँ इससे क्या आशय है, क्योंकि टोपी मान, मर्यादा और इज्जत का प्रतीक है।
हम्म, हम्म।
तो जैसे वैसे तो इज्जत का महत्व संपत्ति से अधिक है, परंतु आज की परिस्थिति में इज्जत को समाज से समृद्ध और प्रतिष्ठित लोगों के सामने भी झुकना पड़ता है।
जी, यहाँ हमने तीसरे प्रश्न, चौथे प्रश्न को भी आप अपनी पाठ्य पुस्तक से ले सकते हैं और यहाँ इनका जो हल है वो भी ढूंढने का प्रयास आप अपने शब्दों में ज़रूर करें। आज बहुत कुछ मैं भी इस सत्र से लेकर जा रही हूँ और आप भी यकीनन इस सत्र से, इस शीर्षक से, इस पाठ से कुछ समेटे हुए होंगे और क्या समेटा है वो भी आप ज़रूर हमें लिख भेजें। हमारे साथ हैं ma'am doctor Vandana Sharma, assistant professor Hindi विषय, DEL department NCERT Delhi से। मैम बहुत बहुत धन्यवाद आज के सत्र के लिए।
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत।
तो जैसे कि मैंने कहा कि मैं भी इस सत्र से कुछ लेकर जा रही हूँ, तो मैं ये लेकर जा रही हूँ कि कभी-कभी हमें अपने अभावों को छुपाकर अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते जाना चाहिए, क्योंकि अभाव तो ज़िंदगी में हमेशा ही रहेंगे, किसी ना किसी चीज़ की कमी हमेशा खलती रहती है। लेकिन क्या इसके चक्कर में आप अपनी विडंबनाओं को आगे लाकर अपने काम को जो है पीछे छोड़ देंगे? नहीं, अब हम काम नहीं कर रहे हैं, हम नहीं जा पाएंगे, ये है वो है, तो बहाने नहीं बनाए। हो सके तो अपने काम के लिए, अपने लक्ष्य के प्रति अग्रसर रहें। आप छात्र हैं और छात्र जीवन में ये बात जो है बहुत ही गहन बात है और आपको इस पर ज़रूर विचार करना चाहिए। CIET NCERT आपके लिए अपना अगला सत्र बस कुछ ही मिनटों में लेकर आएगा। ये सत्र होगा कक्षा 9 के बच्चों के लिए साइंस का। हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर 6 टिश्यूज़। मैं सृजन यहाँ चाहूँगी अनुमति। नमस्कार।